आज हम बना रहे हैं मखाने की सब्ज़ी, बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट से बहुत जल्दी बनने वाली और ये ज़्यादातर शादियों में बनती है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इसको हम सिंपल रेसिपी से घर पे बनाएँगे। ये देखिए, तीन टमाटर ले लिए हैं मैंने, चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इसको अब हम रफली चॉप करके इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। साइड बाय साइड मैं थोड़े से मखाने, ये देखिए फ्राई पैन रख देते हैं, गैस जला देते हैं और ये ऐसे साथ साथ मैं करीब आठ से दस मिनट लगेंगे इनको हल्का हल्का इस तरीके से करते हुए रोस्ट कर लूँगी। बिना घी, बिना कुछ डाले, सिर्फ़ ऐसे ही पैन में मैंने डाल दी। इसको अब हम हिलाते हुए इसको भून लेंगे। ये ऑयल रख दिया, ये भी गर्म हो जाएगा इतने। मैंने अपनी सब्ज़ी की क्वांटिटी के हिसाब से रखा, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। मैंने एक से थोड़ा सा ज़्यादा चम्मच लिया है। इसको अब हम गैस जला देते हैं। ये जितने गर्म होगा मेरा मसाला पिस जाएगा। ये देखिए ऑयल थोड़ा सा गर्म हो गया है। इसमें अब हम थोड़े से टुकड़ी काजू और थोड़े से साबुत काजू ये हम हम फ्राई करके रख लेते हैं पहले। फिर हम आगे की सब्ज़ी बनाने स्टार्ट करेंगे। ये इस तरीके से करते हुए इसको मैं तल लूँगी। थोड़ा सा थोड़ा सा फ्राई करना, बहुत ज़्यादा नहीं करना हमने। और ये थोड़े से दस पंद्रह किशमिश के दाने भी लिए हैं। इसको नहीं करना, इसको सिर्फ़ चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। बहुत जल्दी और बहुत टेस्टी बनने वाली रेसिपी है। उधर साइड बाय साइड हम ये भी चलाते रहेंगे। जितनी देर में हमारा मसाला तैयार होगा, उतनी देर में ये हो जाएँगे। गए हैं, इसको अब हम निकाल लेते हैं। बहुत रिच फ्लेवर देते हैं ये, ऐसे करने, ऐसे करके हम डालेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे ये। ये देखिए, निकाल लिया है मैंने। थोड़ा सा जीरा, ये देखिए, एक चम्मच जितना जीरा है, ये डाल दूँगी। दो छोटी दालचीनी के टुकड़े, बहुत छोटे, दो से तीन लाल मिर्च, एक तेज पत्ता, दो छोटी इलायची। ये हम डाल के भून लेंगे। इसकी खुशबू आने लग जाएगी, काफ़ी अच्छी सी। फिर इधर ये मैंने टमाटो, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट तैयार कर लिया है। इसी स्टेज पे अगर आपके पास थोड़ा सा खोया है घर में तो वो आप डाल दीजिए, नहीं है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। इस तरीके से तोड़ते हुए थोड़ा सा खोया और इसके हम डाल देंगे अंदर। इसको चलाते हुए भून लेंगे। आराम से करिएगा कि जलना नहीं चाहिए, बिल्कुल थोड़ा सा भूनेंगे इस तरह से चलाते हो। अगर है तो डाल दीजिए, नहीं तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। इसको ऐसे चलाते हुए इस तरीके से करते हुए हम इसको भून लेंगे। ये देखिए इसमें इतना भून लिया अब हमने, ये साथ साथ ही भून जाएगा। अब इसी स्टेज पे हमने ये प्यूरी जो बनाई थी वो हमने डाल दी। थोड़ा सिम टू मीडियम कर देंगे। इस तरीके से चलाते हुए खोया भी पहले हमने भून लिया है। अगर ज़्यादा है तो आप इसको क्रश करके भी डाल सकते हैं। मैं इसके साथ साथ ही भून लूँगी।
क्योंकि इसका जो थोड़ा सौंधा सौंधा फ्लेवर आता है वो बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से करते हुए। इसको सिम टू मीडियम कर देंगे। अब हम मसाले डाल लेते हैं। एक चम्मच धनिया powder, one four table spoon हल्दी पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून जीरा powder, three four table spoon kitchen king, half table spoon red chilli powder. Kashmiri red chilli है तो कश्मीरी वाले ये डाल लीजिए क्योंकि कलर भी आ जाएगा उससे और अच्छी भी बन जाएगी। इसको चलाते हुए इस तरह से भून लेंगे। तो देखिए इस तरह से चलाते हुए इसको घी आ जाए तब तक ऊपर, तब तक हम इसको चलाते रहेंगे और दो मिनट के लिए ढक देते हैं इसको। तो देखिए ये दस मिनट हो चुके हैं करीब, ये रोस्ट हो चुके हैं। ये देखिए फूटने लग गए हैं। इस इतना करने तक अब हम करेंगे और चार से छह पीस हम इस तरह से तोड़ भी लेंगे, ग्रेवी थोड़ी गहरी बन जाएगी। अगर आप खोया नहीं भी डालेंगे और इस तरह से चार छह पीस तोड़ के डालेंगे तो ये बहुत अच्छे बन के रेडी होंगे। अब इसको गैस को हम बंद कर लेते हैं। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं। घी हमारा देखो बिल्कुल अलग हो चुका है, खोया भी हमारा साथ में भुन गया है। ये देखिए बिल्कुल गांठे नहीं है खोए की। अगर कोई रह जाए तो इस तरह से चम्मच से आप करते हुए उसको तोड़ देना, बहुत इजीली टूट जाएगी। घी बिल्कुल इसका अलग हो चुका है। ये देखिए इस स्टेज पे अब हम इसके अंदर थोड़ा सा मलाई डाल देते हैं घर का। अगर क्रीम डालना चाहते हैं तो क्रीम डाल दीजिए, या मलाई को भी फ्रेश मलाई हो एक दिन की उतनी ही डालनी है। इसको भी अब हम चलाते हुए इस तरीके से भून लेंगे। इसको भी अब हम भून लेंगे। ये भी बिल्कुल मिक्स हो जाएगा इसके अंदर। ये देखिए एक मिनट ही लगेगा और ये भी घी छोड़ देगा। इसको चलाते हुए दो, एक से दो मिनट में ही भुन जाएगी। देखिए गैस को मीडियम कर लेंगे थोड़ा सा। ये भी घी छोड़ने लग गया है। इस स्टेज पे अब हम इसके अंदर मटर बॉईल करके डाल रही हूँ। एक बाउल जितना आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने एक बाउल डाला है। इसको भी अब हिलाते हुए हम भून लेंगे थोड़ा सा। बहुत इजी और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है। इसके इस टाइम पे थोड़ा सा मैं इसके अंदर जो मेरे ये प्यूरी बनाई थी इसके अंदर ही पानी डाल के जो थोड़ा सा मसाला लगा तो वो मैंने डाल दिया इसके अंदर। ये देखिए चलाते हुए मैं इसको भी एक से दो मिनट भून लूँगी। ये देखिए बॉयल आ चुका है इसके अंदर पानी में भी। इसको अच्छे से तेज करके थोड़ा सा बॉयल दिला लेते हैं पूरा। इसी स्टेज पे मैं ये काजू जो मैंने तल के रखा था और आठ से दस दाने किशमिश के ये भी डाल दूँगी। बिल्कुल शादियों का टेस्ट रेस्टोरेंट में इसी तरीके से बनती है। नॉर्मली हम बनाने से सोचते हैं पता नहीं कैसे बनती है, क्यों नहीं हमारा टेस्ट आता। आप इस रेसिपी से बनाइएगा। अगर आप प्याज डालते हैं तो आप प्याज भी डाल सकते हैं। मैंने बिना प्याज के बनाई है। बॉयल आ गया। इस स्टेज पे अब मैं थोड़ी सी इसके अंदर कस्तूरी मेथी डाल दूँगी इस तरीके से क्रश करते हुए। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। मैंने एक से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा नमक कर सकते हैं। सब्ज़ी बन के ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। अब इस स्टेज पे हम मखाने डाल लेंगे इसके अंदर।
अगर आपको ग्रेवी को थोड़ा पतला रखना है तो आप इस स्टेज पे अगर आपने पानी बढ़ाना चाहते हैं तो इस स्टेज पे बढ़ा सकते हैं, लेकिन बॉइल्ड वाटर डाल दिएगा उसके अंदर, थोड़ा गर्म पानी डालना होगा। ये देखिए, इस तरीके से करते हुए, क्योंकि मखाने भी थोड़ा बहुत पानी पीते हैं, अगर इसको आपने थोड़ा सा ग्रेवी बढ़ानी है तो आप गर्म पानी इसके अंदर डाल दीजिएगा। मखाने अब डाल के करीब दो से तीन मिनट के लिए हम इसको ढक देंगे कि सारा मसाला इसके अंदर भी आ जाए। इस स्टेज पे अगर आप डालना चाहते हैं, ये मैंने काजू का पेस्ट बना के रखा हुआ है, मैं फ्रिज में ऑलमोस्ट बना के रखती हूँ ये, कि कभी भी कोई ऐसे हेल्दी रेसिपी बनानी हो तो फटाफट बन जाती है। एक चम्मच आप काजू का पेस्ट इस स्टेज पे ऐसे ऐड कर लीजिएगा। इसका भी बहुत रिच और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप इस एक बार फिर इसको बॉयल दिला दीजिए और दो मिनट के लिए ढक दीजिएगा। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। रेडी हो चुकी है, बिल्कुल। अब इस स्टेज पे हम थोड़ा सा वन फोर्थ टेबल स्पून से भी कम पिंच ऑफ़, क्योंकि साबुत हमने डाला हुआ है, गरम मसाला डाल के इसको हम हम मिला लेंगे। इस स्टेज पे थोड़ा सा धनिया भी डाल देते हैं, धनिया पत्ती भी। ये देखिए, मेरी मखाने की सब्ज़ी बिल्कुल शादियों के टेस्ट में रेस्टोरेंट स्टाइल बिल्कुल रेडी है। जितनी देखने में अच्छी लग रही है, उतनी खाने में भी अच्छी है। इसको चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। ये देखिए मेरी मखाने की सब्ज़ी रेडी है। मखाने मटर की बोलो, खाली मखाने की भी बना सकते हैं सेम रेसिपी से। मखाने मटर की सब्ज़ी मेरी रेडी है। बताइएगा कमेंट सेक्शन में कैसी बनी, कोई करेक्शन करनी है तो वो भी बताइएगा। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।